नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों 13 फरवरी यानी कि राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में इसे मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है, इसे मनाए जाने की शुरुआत क्यों हुई और sarojininaidu जी से इसका क्या संबंध है, ठीक है। तो sarojininaidu जी का जीवन परिचय हम इस वीडियो में कवर करेंगे, सब चीज़ के बारे में डिटेल से जानेंगे, तो बने रहिए वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और देखिए यहाँ पर कंफ्यूज मत होइए, राष्ट्रीय महिला दिवस और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दोनों अलग है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है 8 मार्च को मनाया जाता है और यहाँ पर राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है। तो चलिए देखिए यहाँ पर यदि आप पहली बार आए हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा सब्सक्राइब वब्सक्राइब यहाँ पर करके बगल में घंटे वाले इंसान को भी दबा सकते हैं, आपको नोटिफिकेशन वगैरह यहाँ से मिलता रहेगा, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक वाइक भी कर दें। और ऐसे वीडियो तमाम हमने अपने चैनल पर लगा रखे हैं, playlist में जा करके आप वहाँ से पूरा वीडियो का आ, वहाँ से जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो रेडियो मतलब रेडियो करें, यहाँ पे sarojininaidu जी के बारे में हम लोग जानेंगे। तो यहाँ पर पहले इनके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखिए sarojininaidu जी का जन्म 13 फरवरी अट्ठारह सौ उन्यासी ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इनके पिताजी का नाम अघोरनाथ चट्टोपाध्याय था और माता का नाम वरदा सुंदरी था। उनके पिताजी उनको बचपन से ही आगे बढ़ना देखना चाहते थे, उन्हें साइंस के क्षेत्र में आगे बढ़ाना चाहते थे और इनका यानी कि sarojininaidu जी का भी दिलचस्पी था विज्ञान वगैरह पढ़ने में, इसलिए इनको कम उम्र में यानी कि 12 साल की उम्र में ही इन्हें मैट्रिक की परीक्षा पास करने के लिए इन्हें इंग्लैंड भेज दिया गया उस समय अट्ठारह सौ उन्यासी ईस्वी में। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ब्रीफ में इनका जान लेते हैं इनका जीवन परिचय। देखिए इनका जन्म हुआ था 13 फरवरी अट्ठारह सौ उन्यासी ईस्वी में, तभी से इनके जन्मदिन के ही उपलक्ष्य में मनाया जाता है राष्ट्रीय महिला दिवस, ठीक है। और जन्म कहाँ पर हुआ था तो हैदराबाद के तेलंगाना में हुआ था। और इनके पिता का नाम अघोरनाथ चट्टोपाध्याय हमने बताया, और इनकी माता का नाम वरदा सुंदरी देवी चट्टोपाध्याय था, और इनके पति जी का नाम था यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर गोविंद राजालू नायडू था इनके पति जी का नाम। और इन्हें तमाम पुरस्कार मिले, उनमें से जो मुख्य है नाइटिंगेल ऑफ इंडिया और कैसरे हिंद। देखिए कैसरे हिंद के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, इनको भी मिला, लेकिन कैसरे हिंद इनको भी मिला था। और इन्होंने भी 1919 का जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके बाद इन्होंने भी कैसरे हिंद की उपाधि त्याग दी थी और इनको मृत्यु 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हो गई थी। तो देखिए राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि national Woman's day, ठीक है, 13 फरवरी को मनाया जाता है। इस दिन जो महिला हैं, मतलब पहली महिला राज्यपाल रही sarojininaidu जी का जन्म हुआ। अब देखिए sarojininaidu जी पूरे भारत की या फिर उत्तर प्रदेश या भारत की सबसे पहली महिला राज्यपाल रही थी। कौन? sarojininaidu। जीके का बहुत अच्छा प्रश्न है, आप याद रखिएगा कि पहली महिला राज्यपाल कौन बनी थी, तो sarojininaidu। इनका फरव जन्म 13 फरवरी को हुआ था, इसी के उपलक्ष्य में मनाया जाता है राष्ट्रीय महिला दिवस, ठीक है।
और देखिए महिला दिवस मनाए जाने का निर्णय वही कर रहा है यहाँ पर, सेम चीज़ जो हमने पीछे बताया। और यहाँ पर देखिए sarojininaidu जी का जन्म तो हमने बता दिया हैदराबाद में हुआ था और अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में हैदराबाद के निज़ाम ने उन्हें वजीफ़े पर इंग्लैंड भेज दिया, यानी कि वजीफ़ा उस समय मिलता था। तो sarojininaidu ने अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में डॉक्टर गोविंद राजालू नायडू से विवाद, विवाद नहीं यहाँ पर विवाह होगा, ठीक है, विवाह कर लिया। अब देखिए भारत कोकिला के नाम से प्रसिद्ध श्रीमती sarojininaidu Mahatma Gandhi ji से प्रथम मुलाकात 1914 ईस्वी में हुई, ठीक है। महात्मा गांधी जी 1914-15 के लपेटे में आ गए थे भारत, ठीक है। 1915 में 9 जनवरी को आए थे, उससे पहले इनकी मुलाकात 1914 ईस्वी में हो चुकी थी और ये दोनों की मुलाकात लंदन में हुई। अब लंदन में क्यों हुई? क्योंकि महात्मा गांधी जी भारत आए 1915 ईस्वी में, ठीक है। 1915 में नौ फ-, नौ जनवरी, आठ, नौ जनवरी के दिन आए, जिसे हम प्रवासी दिवस के रूप में मनाते हैं। उससे पहले महात्मा गांधी जी लंदन गए थे और लंदन से पहले कहाँ थे? दक्षिण अफ्रीका। तो लंदन में ही गांधी जी की मुलाकात, अ, sarojininaidu जी से हो गई थी और गांधी जी के व्यक्तित्व के बारे में, अ, sarojininaidu ने जाना और उनसे प्रभावित हो गया और उनसे प्रभावित होने के बाद इसके बाद वे दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी की सहयोगी के रूप में बनी रही, उनसे प्रभावित हुई, ठीक है, उनके व्यक्तित्व से, उनके बातों से, तो वह भी उनके साथ चली गई दक्षिण अफ्रीका और दक्षिण अफ्रीका में उनके सहयोगी के रूप में काम किया। और sarojininaidu Gopal Krishna Gokhale को अपना राजनीतिक पिता का दर्जा देती थी, यानी कि राजनीतिक गुरु के रूप में गोपाल कृष्ण गोखले जी को मानती थी और गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी जी भी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। अब देखिए उनके हंसमुख स्वभाव के कारण गांधी जी के लघु दरबार में विदूषक भी कहा जाने लगा। किसे? sarojininaidu जी को। अब यहाँ पर देखिए, और नायडू ने यानी कि sarojininaidu ने महिलाओं के लिए काफ़ी कुछ किया। उन्होंने भारतीय समाज में फैली कुरीतियों, अ, के लिए भारतीय महिलाओं को जगाया और फिर भारत की स्वतंत्रता के लिए विभिन्न आंदोलनों में पूर्ण रूप में सहयोगी बनी रही। और 1919 ईस्वी में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, उसके विरोध में इन्होंने अपना जो इनको मिला था नाइटहुड की उपाधि, इन्होंने त्याग दिया और, अ, गोविंद मतलब रविंद्रनाथ टैगोर जी ने भी, अ, यह उपाधि को त्याग दिया था, ठीक है। और लंबे समय तक वे कांग्रेस के पद पर प्रवक्ता भी रही और 1925 ईस्वी में कानपुर के अधिवेशन में इन्होंने प्रथम भारतीय महिला, अ, का अध्यक्ष बनने का गौरव प्राप्त किया। यानी 1925 ईस्वी में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, उन्होंने इसमें महिला पद पर मतलब कांग्रेस का अध्यक्ष बनी और वह उस समय की प्रथम महिला थी, भारतीय महिला थी। प्रथम महिला की बात करें तो वह इनसे पहले ही 1916 ईस्वी में एनी बेसेंट बन चुकी थी। अब जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में sarojininaidu इतनी आहत हुई कि 1908 ईस्वी में मिला इनको जो कैसर हिंद का उपाधि था, उन्होंने अंग्रेजों को वापस लौटा दिया। और उसके बाद इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन जो कि 1942 ईस्वी में हुआ, उसमें भी भाग लेने के कारण आगा खां पैलेस में इनको भी कैद कर लिया गया। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन जब हुआ था तो उसमें बहुत सारे नेता, चाहे महात्मा गांधी हो, महात्मा गांधी के अलावा जवाहरलाल नेहरू हो, सब बड़े-बड़े नेताओं को अलग-अलग जगह पर कैद कर लिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्हें भी उठा करके आगा खां पैलेस में सज़ा के रूप में बंद कर दिया गया था। और उन्होंने उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनने का गौरव भी प्राप्त किया। ठीक है, और यह साहित्यिक में भी इनका काफ़ी योगदान था, लिखती वगैरह थी। तो इनकी प्रमुख कृतियाँ यानी कि कुछ इनकी प्रमुख रचनाएं की बात करें तो threshold, the bird of times, the magic tree, the wizard mask, the spread flute, song of India, the Indian weavers आदि नाम से इन्होंने रचनाएं की। द इंडियन वीवर्स यह थोड़ा प्रमुख है, इसे याद रखिए। The song of India और इंडियन वीवर्स नामक इन्होंने रचनाएं की। ठीक है, तो यह थी थोड़ी छोटी सी जानकारी इनके बारे में। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को दोस्तों तक शेयर करके इनके बारे में बताएं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।